मई जून उन्नीस में या तो Gandhi देश के पूर्वी क्षेत्रों में दंगों की आग को बुझाने में लगे थे या फिर दिल्ली में आज़ादी के बाद की रूपरेखा तय करने में व्यस्त थे। उन दिनों Gandhi के वर्धा स्थित सेवाग्राम आश्रम में आधुनिक भारत के Budhhism और Pali के सबसे बड़े स्कॉलर धर्मानंद कोसाम्बी अन्न पानी छोड़कर अपने प्राण त्यागना चाहते थे। धर्मानंद कुछ समय पहले भी ऐसा प्रयास कर चुके थे, तब Gandhi ने उन्हें अपनी नाराज़गी जताई थी। ये कौन शख्स था जिसके प्राणों की चिंता दंगों के बीच भी Gandhi के पत्रों में मिलती है? धर्मानंद कोशाम्बी का जन्म 1876 में पुर्तगाल के अधीनस्थ गोवा में हुआ था। धर्मानंद को लंबे समय तक फॉर्मल एजुकेशन नसीब नहीं हुई। हालाँकि बचपन से ही वे बड़े ज़बरदस्त रीडर थे। मराठी भाषा की पत्रिका बाल बोध में पहली बार उन्होंने बुद्ध के बारे में पढ़ा था। बाद में जब वे Sanskrit पढ़ने पूना गए तो वहाँ बुद्ध के ऊपर एडविन अर्नोल्ड की किताब लाइट ऑफ़ एशिया का धर्मानंद पर ऐसा प्रभाव पड़ा कि वह उनके लिए ऑलमोस्ट किसी रिलीजियस टेक्स्ट के जैसे हो गई। अपने संस्मरण में वे लिखते हैं कि जब भी मैं इस किताब के खास हिस्से पढ़ता हूँ तो मैं अपने गले को भारी होने से नहीं रोक पाता हूँ। मेरी आँखों से आँसू आने लगते हैं। धर्मानंद के संस्मरण आत्मकथानक हैं। संस्मरण में वे बताते हैं, बनारस में Sanskrit पढ़ने के बाद वे नंगे पाँव नेपाल चले गए। उन्हें लगता था कि बुद्ध के बारे में ज्ञान काठमांडू के आसपास ही प्राप्त होगा। काठमांडू जाकर वे देखते हैं कि वहाँ तो साधु पासे फेंक फेंक कर लोगों का भविष्य बता रहे हैं। उनकी खोज जारी रहती है, वे बोध गया पहुँचते हैं और बौद्ध भिक्षुक के जैसे भीख मांगते हैं। भिक्षा मांगने का यह सिलसिला उन्हें कलकत्ता पहुंचाता है। कलकत्ता में अपनी बढ़ती पहचान के ज़रिए वे स्कॉलरशिप के लिए श्रीलंका चले जाते हैं, जहाँ पहली बार उन्हें Budhhism के बारे में सीखने को मिलता है। श्रीलंका में धर्मानंद एक यात्री से एक बौद्ध प्रचारक हो जाते हैं। भिक्षुक का चोला छोड़ वे हिंदुस्तान वापस आते हैं। वे कलकत्ता के नेशनल कॉलेज व कलकत्ता यूनिवर्सिटी के करिकुलम में Pali को इंट्रोड्यूस करते हैं। चूँकि वे Budhhism को पढ़ाना चाहते थे, इसलिए वो कलकत्ता के भद्रलोक समाज को छोड़ अपने मराठी भाषी लोगों के बीच वापस आ जाते हैं। वे बड़ौदा में लेक्चर्स देते हैं, बॉम्बे यूनिवर्सिटी में Pali को इंट्रोड्यूस करते हैं, अहिंसा और बुद्ध के विचारों पर मराठी में खूब सारा साहित्य लिखते हैं। धर्मानंद का आत्मकथानक हार्वर्ड आकर ठहरता है। प्रोफेसर जेम्स वुड के आग्रह पर वे बुद्ध गोशा द्वारा पांचवीं शताब्दी में लिखित विशुद्धि मग्गा Buddha की सारी शिक्षाओं का संकलन उसकी पुनर्व्याख्या करते हैं। हार्वर्ड में वे कार्ल मार्क्स के समाजवाद से भी प्रभावित होते हैं। वे रशियन भाषा सीखते हैं। बाद में वे सोवियत रशिया भी जाते हैं और लेनिनग्राड यूनिवर्सिटी में Pali पढ़ाते हैं। अपने इन वर्षों में वे ढूंढते रहे कि समाजवाद भारतीय प्राचीन दर्शन से कितना मेल खाता है। वे बर्मा में एक जर्मन बौद्ध भिक्षु से अंग्रेज़ी भी सीखे। भारत वापस पहुँचने पर राष्ट्रीय आंदोलन जब अपने चरम पर था तो महात्मा Gandhi के कहने पर वे गुजरात यूनिवर्सिटी में बिना मानदेय के पढ़ाने लग गए। नमक सत्याग्रह के समय वॉलंटियर्स को इकट्ठा करने के आरोप में उन्हें छह साल की जेल भी हुई। धर्मानंद मराठी, कोंकणी, हिंदी, अंग्रेज़ी, बर्मीज, रशियन और अन्य कई छोटी बड़ी भाषा बोलियों में कुशल थे। Budhhism पर उनकी लेखनी ने उन्हें महाराष्ट्र में फ़ेमस बना दिया था। उनके बेटे डीडी कोशाम्बी बीसवीं सदी में भारत के विख्यात गणितज्ञ और इतिहासकार थे। चौदह साल की उम्र में धर्मानंद का विवाह हो गया था। वे Budhhism और समाजवाद दोनों की मिश्रित तस्वीर Gandhi में देखते थे। उनकी मृत्यु पर Gandhi ने कहा था कि भगवान हमको इतनी प्रेरणा दे कि हम Dharmanand Kosambi के दिखाए मार्ग पर चल सकें। तो दोस्तों, ये था आज का पॉडकास्ट। अगले पॉडकास्ट में ऐसी ही किसी इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी को आपके सामने लेके आए। मई।